तो गाइस आप लोगों को क्या बताऊँ, आपको तो पता ही है कि क्या हो गया है। डिज्नी वालों ने फैसला लिया है कि एनिमे इंडिया में बैन होगा, मतलब एनिमे नहीं, एनिमे के साइट्स। तो हुआ ये था कि कल हमें पता चला था कि डिज्नी वालों ने दिल्ली के हाई कोर्ट में जाकर एक रिपोर्ट दर्ज किया है कि वो इंडिया में पायरेटेड कार्टून और एनिमे साइट्स बंद कर देंगे। तो वो सिर्फ कार्टून और एनिमे साइट से बंद नहीं करने वाले, वो उसके साथ कुछ मूवी साइट और टॉरेंट साइट भी बंद करेंगे। तो अभी तक हमें ये जानने को मिला है कि 118 साइट्स बैन होने वाला है। उनमें से कुछ कार्टून साइट्स है किम कार्टून, किस कार्टून और वॉच कार्टून ऑनलाइन, और एनिमे साइट्स है किस एनिमे, गोगो एनिमे और हॉरिबल सब्स और नाइन एनिमे, और उसके साथ है एनिमे का सबसे बड़ा सोर्स डॉट एस आई। देखा यूकिनोशिता भी कितनी दुखी है। तो सारे के सारे इंडियन एनिमे फैंस तो लिटरली पागल हो चुके हैं, मतलब जहाँ चाहे वहाँ जाके डिज्नी के नाम में गाली दे रहे हैं। मतलब ऐसा होना तो जायज़ था क्योंकि इंडिया में एनिमे स्ट्रीमिंग का लीगल कोई सर्विस है नहीं, और अगर रही भी तो वो सिर्फ है नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम वीडियो और क्रंची रोल में, और इन सब स्ट्रीमिंग सर्विसेज में तो इंडिया में मैक्सिमम एनिमे अवेलेबल ही नहीं है, और हम गरीब हैं, ये सबसे मेन पॉइंट है। पायरेसी किसी को भी पसंद नहीं आता, लेकिन क्या भी कर सकते हैं। पहली बात तो इंडिया में ज़्यादा एनिमे स्ट्रीमिंग सर्विस है नहीं, इसलिए हमें हमेशा ही भरोसा रखना पड़ता है कुछ पायरेटेड साइट्स के ऊपर। इसलिए इस बैन नाम की बला आने के बाद हमारा दिमागी संतुलन हिल गया है। तो अभी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट हायरिंग का जो डेट है वो है सितंबर 1 को, तो तब हमें पूरी तरह से पता चल जाएगा। तो कुछ लोगों के दिमाग में ये अभी घूम रहा होगा कि डिज्नी ने ऐसा क्यों किया। तो कुछ लोग ऐसा सोच रहे हैं कि डिज्नी का तो एनिमे के साथ कोई कनेक्शन है नहीं, तो डिज्नी ने ऐसा क्यों किया, और इंडिया में तो एनिमे का कोई बड़ा मार्केट भी नहीं है, तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है। वेल, जवाब आसान है। वेल, आपको शायद पता होगा कि फॉक्स जो इंडस्ट्री है वो डिज्नी इंटरनेशनल के अंडर में है, और फॉक्स के अंडर में है हुलू स्ट्रीमिंग सर्विस, और हुलू के साथ फनीमेशन एक बहुत ही अच्छा पार्टनरशिप में है। और ये तो आपको पता ही होगा कि फनीमेशन जापान में लगभग बहुत सारे एनिमे का लाइसेंसिंग करते हैं। और 2018 के दौरान एक घटना हुआ था जापान में कि एनिमे पायरेसी के कारण जापान का बहुत बड़ा नुकसान हो गया था, इसलिए उन्होंने एक रूल बनाया। तो वो रूल सिर्फ जापान के लिए ही था। तो वो रूल ये था कि अगर कोई एनिमे पायरेट करेगा तो उसे 5 साल का जेल होगा और साथ ही साथ 5 मिलियन येन का फाइन देना पड़ेगा। इतना कुछ होने के बावजूद भी इंटरनेशनल पायरेसी को बंद करना भी तो एक ज़रूरी काम था, इसलिए बहुत सारे देशों में धीरे-धीरे पायरेसी बंद होना चालू हो गया। तो इसलिए शायद जापान डिज्नी के ज़रिए इंडिया में एनिमे बैन करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसमें डिज्नी की कोई गलती नहीं है। और एक रीज़न है जिसका चांसेस बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ कि हो सकता है कि डिज्नी रेसिस्ट है।
शायद वो साउथ एशिया की ब्लैक लोगों को पसंद नहीं करते, इसलिए वो यहाँ डिसएडवांटेज देने की कोशिश कर रहे हैं। और ऐसा डिज्नी ने बहुत बार किया भी है। और आपको तो पता भी है कि रिसेंटली जो ब्लैक लाइव्स मैटर का चीज़ चल रहा था, तो ये सब होना शायद सच ही हो सकता है। तो इंडिया में ये होना काफ़ी अननेचुरल है क्योंकि इंडिया में तो एनिमे आता ही नहीं, इंडिया में कोई लीगल एनिमे प्लेटफॉर्म है नहीं, तो जापान को इससे क्या नुकसान हो रहा है। तो भविष्य में शायद अकासुकी एंटरटेनमेंट इंडिया में एनिमे ला सकते हैं और शायद वो लोग डिज्नी के साथ कोलैबोरेशन कर रहे हैं और इसी वजह से शायद डिज्नी एनिमे साइट्स बैन कर रहे हैं। वेल, अगर ये हुआ भी तो होने में बहुत दिन है क्योंकि एक एनिमे आएगा, उसका लाइसेंसिंग होगा, डबिंग होगा, फिर टेलीकास्ट। और साथ ही साथ एक और प्रॉब्लम ये है कि अगर डिज्नी नेटवर्क में ये सब एनिमे आएगा तो हमें बहुत ज़्यादा सेंसरशिप देखने को मिलेगा। वेल, ये कोई फैक्ट नहीं है क्योंकि जब तक एनिमे चल रहा है तब तक सब कुछ ही ठीक है। और अगर फ्यूचर में कभी भी हमें एनिमे को लीगली सपोर्ट करने का मौका मिले तो मैं आपको नेटफ्लिक्स या फिर क्रंची रोल का प्रीमियम मेंबरशिप लेने को नहीं कहूँगा, क्योंकि इंडिया में वो लोग ज़्यादा एनिमे प्रोवाइड नहीं करते और उनका जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन डरने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगर एनिमे इलीगली स्टॉप हो जाएगा तो शायद लीगली कोई रास्ता आएगा। हो सकता है हमें एनिमे एक्सक्लूसिवली हिंदी में ही देखने को मिल जाए। और एक और चीज़ हम कर सकते हैं कि Twitter में जाके हम डिज्नी को टैग करके कह सकते हैं कि तुम लोगों ने एनिमे का रास्ता इंडिया में बंद कर दिया है तो तुम लोगों को ही कुछ करना होगा, anime इंडिया में तुम लोगों को ये लाना पड़ेगा और हम उन्हें लीगली सपोर्ट करेंगे। तो यही वो बात है जो मैं कहना चाहता था और देखते हैं आगे क्या होता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक नए वीडियो के साथ।